सब्स्राइब कीजिए हमारी यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप पास सकें लेटेश्ट टेक्नोलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो सामसंग के कुछ डिवाईशस में न्यू सॉफ्ट्वेर अप्रेट सामसंग ने रोल आउट कर दिया है तो कितने साइच का अप्रेट फाइल क्या कुछ इंप्रूब्मेंट्स किया गया है क्या कुछ ने फीचर्स को एंड किया गया है सब कुछ मैं डिटेल में आज के इ प्रूर से प्रेस कर दिजेगा नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है प्यूशर आप दिख रहे हैं टिक दोस प्यूशर चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहला अपडेट है Samsung M31 के लिए बात करें अपडेट फाइल की तो 425 MB का अपडेट है March 2022 का Security Fatch और इस अपडेट में Samsung ने कैमरा की परफोर्मेंस को इंप्रूफ किया है साथ में device की overall performance को इंप्रूफ किया है यहाँ पर Samsung ने device की security को भी इंप्रूफ किया है device की stability को इंप्रूफ किया है bugs को fix किया गया है कुछ features को भी add किया गया है तो अगर आप Samsung M31 device यूज करते हैं तो अपडेट कीजे अपने device को बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की और तो अगला अपडेट है A50 के लिए बात करें अपडेट फाइल की तो 140 MB का अपडेट है March 2022 का security patch मिल जाता और इस अपडेट में Samsung ने device की security को इंप्रूफ किया है साथ में device की stability को इंप्रूफ किया है bugs को fix किया गया है कुछ features को add किया गया है और device की performance को भी इंप्रूफ किया गया है तो अगर आप A50 device यूच करते हैं तो अपडेट कीजे अपने device को बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की और तो अगला अपडेट है M42 5G के लिए तो finally M42 5G के लिए इंडिया में Samsung ने 1UI 4.1 का अपडेट रोल आउट कर दिया है Android 12 के साथ बात करें अपडेट फाइल की तो यहाँ पर आप दिख सकते हैं 2414 MB का अपडेट है March 2022 का security patch मिल जाता है और इस अपडेट में हमें Android 12 के साथ 1UI 4.1 दिखने को मिल जाता है और सब फीचर दिखने को मिल जाते है तो अगर आप M42 5G डिवाइस चूच करते हैं तो अपडेट कीज़े अपने डिवाइस को तो यही था आज कि इस वीडियो में उमीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई होगी वीडियो कर दिजेगा लाइक चैनल फेकर पहली पर आएं तो चैनल को कर दिजेगा सब्सक्राइब मैंने ताओ उपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए जैहिंद वन देबात्रम